नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Aman Prayas GK जिसमें जैसा कि फ्रेंड्स आज है आपका 11 जून और 11 जून को आपका dsssb का एग्जाम था, जो कि second shift का एग्जाम समाप्त हो गया है। second shift में आपका 40 जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए थे। उनचालीस जीके जीएस के प्रश्नों में से अधिकतम जो रियल प्रश्न है वो मिल गए हैं। उन सब प्रश्नों को देखेंगे, साथ में इनसे जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखते चलेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स बिना किसी देरी के। इसका जो पीडीएफ है आपको TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगा। TELEGRAM CHANNEL का जो लिंक है वो दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा, साथ में कमेंट सेक्शन में पिन क्या रहेगा, तो आप लोग जाकर वहां से ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आज का जो पहला जो प्रश्न है वो फ्रेंड्स पूछा गया है कि वनडे विश्व कप 2023 में सर्वाधिक विकेट लेने वाला खिलाड़ी कौन था। तो आप लोग को मालूम होना चाहिए कि आपका वनडे जो विश्व कप है 2023 में खेला गया था, जो कि अपना देश भारत में खेला गया था, उसमें सर्वाधिक विकेट लेने वाले जो खिलाड़ी था उसका नाम था आपका मोहम्मद शमी। तो इसका राइट आंसर आपका मोहम्मद शमी हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा मोहम्मद शमी ने आपका 7 पारियों में 24 विकेट लेकर विश्व कप 2023 में शीर्ष विकेट लेने वाले गेंदबाज बने थे। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता सर्वाधिक रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन थे, तो सर्वाधिक रन भी आपका बनाया था अपना देश के ही खिलाड़ी विराट कोहली ने, कुल 765 रन हैं जो कि बनाए थे। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता कि वनडे वर्ल्ड कप 2023 का विजेता कौन है या पूछा जा सकता है, तो इसका राइट आंसर आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, जिसका छठा खिताब था। इसके अलावा रनअप की बात करेंगे तो रनअप दोस्तों अपना देश भारत ही था, जो कि आपका ए, हार गया था। ठीक है, तो ये इसका आपका कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं और मेज़बान देश आपका अपना देश भारत ही था, इस बात को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है कि भारत के संविधान के भाग 4 अनुच्छेद इक्यावन ए में डैश का उल्लेख किया गया है। चार ऑप्शन दिए गए थे, फंडामेंटल मतलब मौलिक कर्तव्य दिए गए थे, मौलिक अधिकार दिए गए थे, आपका डीपीएसपी दिया गया था और एक कुछ दिया गया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो आपका मौलिक कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मौलिक कर्तव्य का जो उल्लेख है हमारे संविधान में अनुच्छेद भाग चार ए के अनुच्छेद इक्यावन ए में किया गया है। इसके अलावा भारतीय संविधान ने देश के प्रत्येक नागरिक नागरिक को मौलिक अधिकार दिया है, इसलिए सभी को अपने संविधान और देश की रक्षा करनी चाहिए। मौलिक कर्तव्य वो कर्तव्य हैं जिन्हें प्रत्येक व्यक्ति को निभाने की आवश्यकता होती है। हालांकि यह किसी व्यक्ति का अधिकार है यदि वो मौलिक कर्तव्य का पालन करना चाहता है या नहीं। इसके अलावा मौलिक कर्तव्य की मुख्य विशेषताएं हैं, जैसा कि मौलिक कर्तव्य सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के माध्यम से जोड़ा गया था, जिसे कि लघु संविधान भी कहा जाता है। वर्तमान में इसकी संख्या 11 है, जब 1976 में जोड़ा गया था तो इसकी संख्या 10 थी। तो इस बात को भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी की आत्मकथा का क्या नाम है, ठीक है। तो महात्मा गांधी के आत्मकथा पुस्तक का नाम आपसे पूछा गया था, जो कि आपका कल भी पूछा गया था, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका रिपीटेड हो रहा है, तो आप लोग इसको आराम से वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, पीडीएफ को पढ़िएगा। तो महात्मा गांधी के आत्मकथा पुस्तक का नाम था the story of my experiment with truth, यानी कि सत्य के साथ मेरे प्रयोगों की कहानी इसका नाम था, ठीक है। इसके अलावा महात्मा गांधी की जब हम लोग बात करते हैं तो महात्मा गांधी को आमतौर पर भारत का राष्ट्रपिता माना जाता है। क्या माना जाता है? तो भारत का राष्ट्रपिता माना जाता है। इसके अलावा इनका जो जन्म है आपका 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। इसके अलावा वो उन्नीस सौ अठारह सौ तिरानवे में वकालत के अभ्यास के लिए दक्षिण अफ्रीका चले गए थे। इसके अलावा डरबन में फिनिक्स समझौता शुरू किया था। इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में टोलस्टॉय फॉर्म भी शुरू इन्होंने किया था। इसके बाद 9 जनवरी 1915 को वापस भारत भारत लौटे थे। 9 जनवरी के दिन को ही राष्ट्रीय प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है। इसके अलावा 1917 में चंपारण सत्याग्रह किया था, जो कि महात्मा गांधी के नेतृत्व में किया गया पहला सत्याग्रह आंदोलन था। इसके अलावा गांधी जी ने 1930 में नमक कर के खिलाफ नमक सत्याग्रह शुरू किया था दांडी मार्च के दांडी मार्च के रूप में। इसके अलावा 1930 में ही सविनय अवज्ञा आंदोलन भी इन्होंने शुरू किया था। इसके अलावा 30 जनवरी 1948 को इनकी हत्या कर दी गई थी नाथूराम गोडसे के द्वारा, ठीक है। 30 जनवरी के दिन को हम लोग शहीद दिवस के रूप में भी मनाते हैं, यह बात आप लोग को मालूम होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे। प्रार्थना समाज के संस्थापक के अकॉर्डिंग विषय में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, जिसका राइट आंसर आपका आत्माराम पांडुरंग हो जाएगा, ठीक है। प्रार्थना समाज के जो स्थापना किए थे या संस्थापक थे उनका नाम था आत्माराम पांडुरंग। इसकी स्थापना की जब हम लोग बात करते हैं तो इसका स्थापना हुआ था आपका अठारह सौ सड़सठ में, ठीक है। इसके अलावा कहाँ पर हुआ था तो महाराष्ट्र में हुआ था। इसने महाराष्ट्र में धार्मिक सामाजिक सुधार की गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित किया। प्रार्थना समाज के द्वारा सुबोध पत्रिका नामक मुखमत मुख पत्र प्रकाशित किया गया था। इसके अलावा वीरेशलिंगम पंत पंतलु तेलुगु सुधारक थे, जिन्होंने दक्षिण भारत में प्रार्थना समाज को प्रोत्साहित किया था। इसके अलावा और कुछ समाज जैसा कि आर्य समाज, आर्य समाज की बात करते हैं तो आर्य समाज का स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने किया था। कब किया था तो 1875 में किया था। इसके अलावा ब्रह्म समाज की बात करेंगे तो ब्रह्म समाज का भी स्थापना आपका 1828 में राजा राम मोहन राय जी के द्वारा ही किया गया था। इसके अलावा अगर आपसे पूछा था पूछा जाता कि रामकृष्ण मिशन का संस्थापक कौन थे या इसकी स्थापना किसने किया था तो अठारह सौ संतानवे में स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना है जो कि किया गया था, ठीक है। तो इन सभी को आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था, ठीक है। तो सैयद वंश का आपका अंतिम शासक पूछा गया था, जिसका राइट आंसर था अलाउद्दीन आलम शाह, ठीक है। तो अलाउद्दीन आलम शाह इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा सैयद वंश का पहला शासक का नाम अगर आपसे पूछा जाता तो इसका इसका राइट आंसर खिज्र खां होता। खिज्र खां की बात करेंगे तो खिज्र खां स्वतंत्रता की घोषणा करने से पहले तुगलक वंश के तहत मुल्तान का गवर्नर था और चौदह सौ चौदह ईस्वी में सैयद वंश की स्थापना इन्होंने किया था, ठीक है। इसके अलावा अलाउद्दीन आलम शाह सैयद वंश का अंतिम शासक था और लोदी वंश उसका उत्तराधिकारी बना। इसके अलावा मोहम्मद शाह और मुबारक खान सैयद वंश के शासक नहीं थे। सैयद वंश की बात करेंगे तो सैयद राजवंश ने लगभग सैंतीस वर्ष तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया और लोधी वंश उसका उत्तराधिकारी बना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि दक्कन के पठार से कौन सी नदी नहीं निकलती है। तो दक्कन के पठार की जब हम लोग बात करते हैं तो दक्कन के पठार से आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग नदी का नाम दिया गया था सतलुज, जो कि आपका नहीं निकलता है, तो राइट आंसर आपका था सतलज। इसके अलावा दक्कन की प्रमुख नदियों की बात करेंगे तो गोदावरी नदी होगा, कृष्णा नदी होगा, कावेरी नदी होगा। इसके अलावा महानदी, नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, इंद्रावती नदी, तुंगभद्रा नदी, भिवन नदी, गोदावरी नदी, कृष्णा नदी और कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। वहीं पर नर्मदा और ताप्ती नदी पश्चिम की ओर बहने वाली प्रमुख नदियां हैं जो कि अरब सागर की ओर बहती है और अरब सागर में जाकर गिरती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि राज्यसभा में राज, राज्यसभा में राज्यों की सीट कितनी है। ठीक है, तो राज्यसभा में राज्यों की सीट पूछा गया था या अधिकतम पूछा गया था या कुल पूछा गया था या वर्तमान पूछा गया था, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हम लोग यहाँ राज्यसभा के राज्यसभा को देखने का प्रयास करते हैं। तो राज्यसभा की बात करते हैं तो राज्यसभा को संसद का उच्च सदन कहा जाता है, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में पिछले वीडियो में बात है जो किया है। तो राज्यसभा में अधिकतम सदस्य अधिकतम संख्या की बात करेंगे तो ढाई सौ है। वर्तमान में दो सौ पैंतालीस सदस्य हैं, जिसमें से उन्नीस सौ अड़तीस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व करते हैं और बारह जो सदस्य हैं उन्हें राष्ट्रपति के द्वारा नामित किया जाता है। इसके अलावा राज्य प्रतिनिधियों का चुनाव विधानसभा के द्वारा किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा राज्य की बात करेंगे तो सबसे अधिक सीटें आपका उत्तर प्रदेश में है, कुल तीस सीटों के साथ उत्तर प्रदेश टॉप पर बना हुआ है। इसके अलावा और भी सभी राज्यों के बारे में देखें तो आंध्र प्रदेश में कुल सीटों की संख्या ग्यारह है, अरुणाचल प्रदेश में कुल सीटों की संख्या एक है। असम की बात करेंगे तो असम में सात संख्या है राज्यसभा सीटों की। बिहार की बात करेंगे तो बिहार में सोलह सीट है, छत्तीसगढ़ में आपका पाँच सीट है, गोवा की बात करेंगे तो एक सीट है, गुजरात में आपका ग्यारह सीट है राज्यसभा का। इसके अलावा हरियाणा की बात करते हैं तो पाँच सीट है, हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो तीन, जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो चार, झारखंड की बात करते हैं तो छः, कर्नाटक की बात करते हैं तो बारह। ठीक है, इसके अलावा भी है केरल, केरल में आपका राज्यसभा की सीटें नौ हैं, मध्य प्रदेश में राज्यसभा की सीटें ग्यारह हैं, महाराष्ट्र में राज्यसभा की सीटें आपका नौ उन्नीस है, मणिपुर में आपका एक है, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में आपका राज्यसभा सीटों की संख्या एक है। इसके अलावा उड़ीसा की बात करते हैं तो वहाँ पर राज्यसभा की सीटें दस है, पंजाब में आपका सात है, राजस्थान में आपका दस है। वहीं पर बात करेंगे सिक्किम का तो सिक्किम में भी राज्यसभा की सीटें एक ही हैं, तमिलनाडु में आपका अठारह सीटें हैं राज्यसभा का, तेलंगाना में आपका सात है। इसके अलावा त्रिपुरा की बात करते हैं तो त्रिपुरा में कुल सीटों की संख्या एक है और उत्तर प्रदेश में कुल सीटों की संख्या इकतीस है, उत्तराखंड में कुल सीटों की संख्या तीन है और पश्चिम बंगाल में कुल सीटों की संख्या सोलह है। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में इकतीस सीट है, सबसे ज़्यादा यहीं पर है, बाकी न्यूनतम तो एक आपका बहुत जगह का है। ठीक है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में लोक रंग उत्सव मनाया जाता है। लोक रंग उत्सव की बात करेंगे तो लोक रंग उत्सव आपका मध्य प्रदेश में मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा।
मध्य प्रदेश में लोक लोक रंग उत्सव मनाया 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 जाता है। हर साल 26 जनवरी को पाँच दिनों का यह त्यौहार है। इसके अलावा कार्यक्रम का आयोजन मध्य प्रदेश आदिवासी लोक कला अकादमी के द्वारा किया जाता है। त्यौहार का वास्तविक मकसद भारत की भू राजनीतिक सीमांकन का सीमांकन को मिटाना है। ये भोपाल शहर में आयोजित होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर सबसे अधिक है? सबसे अधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर आपका मेघालय हो जाएगा। ठीक है, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार मेघालय ने दो हज़ार एक ग्यारह के दौरान उच्चतम उच्चतम दशकीय विकास दर यानी कि सत्ताईस पॉइंट एट जीरो प्रतिशत दर्ज की है। हालांकि अगर हम सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की तुलना करते हैं तो दादर और नागर हवेली के द्वारा उच्चतम दशकीय वृद्धि दर्ज की गई है, जो कि पचास पॉइंट पाँच जीरो परसेंट है। ठीक है, वहीं पर सबसे कम विकास दर आपका नागालैंड का है। नागालैंड के बाद आपका केरल का है। नागालैंड में जीरो पॉइंट सैंतालीस परसेंट नकारात्मक है और केरल में भी माइनस फोर पॉइंट एट सिक्स नकारात्मक है। ठीक है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा भारत में उच्चतम दशकीय विकास दर वाले शीर्ष पाँच राज्यों की बात करते हैं तो मेघालय तो सबसे ज़्यादा है ही। मेघालय के बाद अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश के बाद आपका बिहार है, बिहार के बाद जम्मू कश्मीर, इसके बाद आपका मिजोरम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? ठीक है, तो बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम की बात करते हैं तो यह आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया था। तो इसका राइट आंसर आपका उन्नीस सौ छिहत्तर होगा। बंधुआ मजदूरी एक ऐसी प्रणाली है जिसमें कर्जदारों को श्रम के माध्यम से अपना कर्ज चुकाने के लिए मजबूर किया जाता है। यहाँ नियोक्ता बहुत अधिक ब्याज दरों पर ऋण देते हैं। चूँकि चुकाई जाने वाली ऋण राशि अनुचित रूप से अधिक है, इसलिए भुगतान करने के लिए आवश्यक समय बहुत बड़ा है, जिससे पीढ़ीगत असमानता का एक दुष्चक्र पैदा होता है। इसके अलावा बंधुआ मजदूरी को भारत में बंधुआ मजदूर या ऋण बंधन के रूप में भी जाना जाता है। श्रीमती इंदिरा गांधी जी के द्वारा, जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में बंधुआ मजदूरी के लिए उन्मूलन के लिए जिम्मेदार थी। भारत में बंधुआ मजदूरी को समाप्त करने के लिए भारत की संसद ने मजदूर बंधुआ श्रम प्रणाली उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर अधिनियमित किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपका कोई पूछा गया था बजट से संबंधित कि बजट को कितने भागों में बांटा जाता है, या मेरे ख्याल से ये पूछा गया होगा कि जो बजट का जो भाषण होता है उसको सामान्यतः कितने भागों में बांटा जाता है। तो इसका राइट आंसर आपका दो था, क्योंकि जो विद्यार्थी ने हमें बताया है वो ऑप्शन में बताया है। ठीक है, तो दो इसका राइट आंसर होगा। वित्त मंत्री का बजट भाषण सामान्यतः दो भागों में होता है, भाग क देश के समान आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में, और जो भाग ख होता है वह कराधान प्रस्ताव से संबंधित होता है। तो ये आपका पूछा गया था। ठीक है, तो आशा करते हैं ये क्वेश्चन, ये वीडियो आपको पसंद आया है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जय हिंद।